2021 में हुए सीएचएसएल के एग्जाम की फाइनल आंसर की का इंतजार हर एक स्टूडेंट को था कि क्या था उनका, कैसा रहा उनका रिस्पॉन्स, उनके, उनकी परफॉर्मेंस उस पर्टिकुलर एग्जाम में। तो my dear students, आपका इंतजार खत्म होता है और सीएचएसएल का फाइनल आंसर की आ चुका है। आप सभी लोग यहाँ पर इसकी साइट पे जाके, एसएससी की साइट पे जाके ये आंसर की चेक कर सकते हैं, प्रिंट आउट निकाल सकते हैं और दोस्तों आपको क्वेश्चन पेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं जो पेपर आपने अटेम्प्ट किए थे, राइट। तो इसमें ये सब कुछ लिखा हुआ है और एक चीज और लिखा है, the candidate may take a print out of their respective final answer keys along with respective question paper, यानी आप आंसर की का और क्वेश्चन पेपर का दोनों का प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो फटाफट जाइए और चेक करिए अपना आंसर की। यहाँ पर इसकी पीडीएफ पर लिंक क्लिक करके आप डायरेक्ट भी पहुंच सकते हैं और एसएससी की साइट पर भी जाकर आप ये चेक कर सकते हैं। तुरंत जाइए और चेक करिए अपना आंसर की क्या रहा रिस्पॉन्स। और उसके बाद अगर आप लोगों को आगे की प्रिपरेशन के लिए किसी अदर एसएससी के एग्जाम के लिए आपको प्रिपरेशन करनी है तो आप अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे जुड़ सकते हैं। अनअकैडमी पे के प्लेटफॉर्म पे आप सभी लोगों को घर बैठे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ एसएससी के सारे सब्जेक्ट्स की complete preparation, tier 1, tier 2 and किसी में अगर डिस्क्रिप्टिव है तो डिस्क्रिप्टिव तक की कंप्लीट प्रिपरेशन घर बैठे कराई जाती है। सो रेफरल कोड संदीप 12 का इस्तेमाल करके अनअकैडमी पर आप जुड़ सकते हैं। फिलहाल अभी जाएं और सीएचएसएल का अपना फाइनल आंसर की में अपना नाम और अपना स्कोर देखें। Hey guys, my name is Sandeep Kesarwani, faculty of English. इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपके, आपको बताने वाला हूं फेज एक्स का, यानी फेज 10 का, एसएससी फेज 10 का कुछ टेंटेटिव डेट्स आई हुई हैं, कुछ टेंटेटिव आंसर कीज आई हुई हैं उसके बारे में। सो गाइस, यहां पर ये एक अपडेट आया हुआ है जिसमें phase X 2022 selection post examination and selection post Ladakh 2022 examination की टेंटेटिव आंसर कीज आई हुई हैं। आप यहां पर जाके, अभी ये पर्टिकुलर एग्जाम हुआ था कब, the commission had conducted phase X examination. इसका एग्जाम हुआ था फर्स्ट अगस्त 2022 से फिफ्थ अगस्त 2022, यानी कि अभी कुछ दिन पहले ये पर्टिकुलर एग्जाम हुआ था, ठीक है। फिफ्थ अगस्त तक ये एग्जाम हुआ था। फिर उसकी, अ, आंसर की, टेंटेटिव आंसर कीज आ गई है, तो आप एक बार जाके चेक कर लीजिए कि आपकी जो परफॉर्मेंस रही है और आंसर की देखकर कि आपके कितने मार्क्स हो सकते हैं, लमसम तक आप पहुंच सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको लगता है किसी पर्टिकुलर आंसर पे कि हाँ इस पर कुछ और होना चाहिए, ये आंसर की आप चैलेंज करना चाहते हैं कि नहीं ये नहीं ये होना चाहिए, तो गाइज उसके लिए भी आप हंड्रेड रुपीज पर क्वेश्चन उसके क्ले-, उसको क्लेम कर सकते हैं। लिखा हुआ है representations in respect of the tentative answer keys if any may be submitted online from 17/8/2022 to 23/8/2022 6 PM तक।
On payment rupees hundred per question answer challenge. यानी अगर आपको लगता है कि इसका आंसर ये नहीं ये होना चाहिए तो सौ रुपए पर क्वेश्चन के हिसाब से आप इसको चैलेंज कर सकते हैं और अगर आपका आंसर सही हुआ तो वहां पर उसको कंसीडर किया जाएगा जो आपने आंसर बताया। ठीक है, तो गाइज ये चीज फटाफट आप लोग चेक कर लीजिए। अगर आपने फेज एक्स का एग्जाम दिया है तो आपको चेक करना चाहिए कि आपका आंसर क्या रहा, आपके टोटल स्कोर कितने हैं और आपके टोटल कितने मार्क्स यहाँ पे करेक्ट होते हैं। ठीक है, और उसके अलावा अगर आपको एसएससी के अदर किसी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है घर बैठे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के, तो आपके लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है अनअकैडमी। रेफरल कोड संदीप बारह इस्तेमाल करके अनअकैडमी पे आप कोर्स परचेज कर सकते हैं और वहां पे पढ़ सकते हैं इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ। और आजकल अनअकैडमी आपको सेवन डेज का फ्री ट्रायल दे रहा है। आप सेवन डेज के पेड कोर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट वहां पे अटेंड कर सकते हैं और अगर आपको ठीक लगे तो आप सब्सक्रिप्शन लीजिए, पहले ना लेना चाहे तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट जाएं, पहले तो आप इसको चेक कर लें और दूसरा आगे की प्रिपरेशन के लिए अनअकैडमी लर्नर ऐप तुरंत डाउनलोड करें।